डियर स्टूडेंट्स, हमने अपनी लास्ट की वीडियो में देखा मनोविज्ञान क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई और इसका इतिहास क्या है। उसके बाद वाले वीडियो में हमने मनोविज्ञान के विभिन्न संप्रदायों के बारे में जाना। आज के वीडियो में हम मनोविज्ञान की ही एक शाखा शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
शिक्षा मनोविज्ञान को जानने से पहले हम ये जानेंगे कि शिक्षा क्या है, शिक्षा किसे कहते हैं। शिक्षा शब्द संस्कृत के शिक्ष धातु से बना है, जिसका अर्थ है सीखना या सिखाना। शिक्षा के लिए विद्या शब्द का भी प्रयोग किया जाता है, जिसका अर्थ होता है जानना। शिक्षा शब्द को अंग्रेजी भाषा में एजुकेशन कहते हैं। इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द एडुकेटम, एडुशियर, एडुकेयर से हुई है। एडुकेटम मतलब होता है शिक्षित करना, एडुशियर का मतलब होता है विकसित करना और एडुकेयर से मतलब होता है आगे बढ़ाना। अगर आपको सिंपली क्वेश्चन आता है कि शिक्षा से आप क्या तात्पर्य है, शिक्षा से आप क्या समझते हैं, तो आप सिंपली लिख सकते हैं कि शिक्षा शब्द संस्कृत भाषा के शिक्ष धातु में आ प्रत्यय लगने से बना है। इसका अर्थ होता है जानना या सीखना या सिखाना। इसे विद्या शब्द के नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ होता है जानना, और इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द एजुकेटम, एडुकेयर और एडुशेयर से हुई है। उसके बाद एक दो डेफिनेशंस ऐसी लिखनी है जो महान व्यक्तित्व द्वारा शिक्षा के बारे में दी गई हैं। अब हम उनको डिस्कस करते हैं। जो पहली डेफिनेशन है वो एस एस मैकेंजी द्वारा दी गई है। इनके अनुसार व्यापक अर्थ में शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती है तथा जीवन के प्रत्येक अनुभव से संबंधित है। और जो दूसरी डेफिनेशन है वो अरस्तु के द्वारा दी गई है। इनके अनुसार शिक्षा स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है और एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। डीएलएड में एक नंबर के मार्क्स में ये सीधी सीधी डाल देते हैं, तो इसे आप याद रखिएगा अरस्तु की डेफिनेशंस को।
और ये टेट और सी टेट के पर्पज़ से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो नेक्स्ट डेफिनेशन है वो है महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा का अर्थ उन सर्वश्रेष्ठ गुणों को विकसित करना माना गया है जो मनुष्य तथा बालक के शरीर, मस्तिष्क तथा आत्मा में कहीं विद्यमान है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है जो कई बार डीएलएड के एग्जाम में पूछी गई है और टेट के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये डेफिनेशन, तो आप याद रखिएगा। इनकी मोस्टली डेफिनेशंस में आत्मा शब्द आता ही आता है, तो जहाँ भी आप अगर आपको आत्मा आ रहा है किसी डेफिनेशन में और आपको लगता है कि आपको उसका नहीं पता कि ये किसने दी है और ऑप्शन में कहीं आपको महात्मा गांधी मिलते हैं, तो आप महात्मा गांधी ऑप्शन में लगा सकते हैं। फिर नेक्स्ट डेफिनेशन है फ्रोबेल की। शिक्षा वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक अपनी आंतरिक शक्तियों का विकास करता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे भी आप याद रखिएगा।
अब हम बात करते हैं शिक्षा मनोविज्ञान की। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला शिक्षा, दूसरा मनोविज्ञान। शिक्षा का अर्थ होता है व्यवहार का परिमार्जन, वहीं मनोविज्ञान का अर्थ होता है व्यवहार का अध्ययन। तो हम कह सकते हैं कि व्यवहार के परिमार्जन के लिए व्यवहार का अध्ययन करना ही शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है।
अब हम शिक्षा मनोविज्ञान को दूसरे अर्थ में देखते हैं, शिक्षा प्लस मनोविज्ञान। शिक्षा का अर्थ होता है ज्ञान। जब मनुष्य को ज्ञान प्राप्त होता है तो उसके व्यवहार में परिवर्तन होता है। तो हम कह सकते हैं कि शिक्षा द्वारा मानव व्यवहार का विकास होता है। वही मनोविज्ञान के अंदर मानव व्यवहार के कारणों का अध्ययन किया जाता है। तो हम कह सकते हैं शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ है मानव व्यवहार का विकास के लिए मानव व्यवहार के कारणों का अध्ययन करना ही शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है।
अब आप सोच रहे होंगे कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। पहले पुरानी टाइम में गुरुकुल हुआ करते थे। तो पहले गुरुकुल टाइम में क्या होता था, बच्चे जो गुरुकुल में पढ़ने आते थे, शिक्षक उनके व्यवहार का अध्ययन नहीं करता था। उसे नहीं पता रहता था कि बच्चे के अंदर कितने गुण हैं, कितने अवगुण हैं, क्या खास बात है, क्या योग्यता है। इन्हें बिना चेक किए ही, इनका बिना मार्जन किए ही शिक्षा दी जाती थी। पर आज हम कह सकते हैं कि शिक्षा मनोवैज्ञानिक हो गई है। बच्चों की योग्यताओं के हिसाब से शिक्षा दी जाती है, उन्हें सब्जेक्ट चुनने का अवसर मिलता है। तो हम कह सकते हैं कि जिस विषय में शिक्षा देने से पहले व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। तो आप याद रखिएगा। और ये भी कह सकते हैं कि मनोविज्ञान के नियमों व सिद्धांतों का जब हम शिक्षा के क्षेत्र में प्रयोग करते हैं तो उसे हम शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं। अब हम शिक्षा मनोविज्ञान के इतिहास की बात करते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति मनोविज्ञान की शाखा के रूप में सन 1900 ईस्वी में हुई। शिक्षा मनोविज्ञान ने स्वतंत्र विषय का दर्जा सन 1920 ईस्वी में प्राप्त किया। मतलब पहले ये ब्रांच थी, बाद में से एक स्वतंत्र विषय का दर्जा प्राप्त हुआ। कई मनोवैज्ञानिकों ने इसका समय अलग-अलग बताया है। जैसे एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं कॉल सैनिक, इन्होंने बताया है कि ईसा से पाँचवीं सदी पूर्व यूनानी दर्शकों से इसका प्रारंभ माना जाता है। जबकि बी एफ स्किनर एक मनोवैज्ञानिक हुए हैं, इन्होंने कहा है कि शिक्षा मनोविज्ञान का आरंभ अरस्तु के समय से होता है, या अरस्तु से ही होता है। तीसरे मनोवैज्ञानिक हुए हैं रूसो, जो कि एक प्रकृतिवादी थे। इन्होंने एक विचारधारा दी थी जिसे प्रकृतिवादी विचारधारा के नाम से हम जानते हैं, और इसी के बाद से इसका प्रारंभ माना जाता है। रूसो ने बताया था कि अगर किसी प्राणी को वातावरण में स्वतंत्र छोड़ दिया जाए तो वह खुद ब खुद सीखता है। मतलब वातावरण से अंतःक्रिया करने के बाद उसे खुद ब खुद ज्ञान प्राप्त होता है।
रूसो के बाद अमेरिका के शिक्षा शास्त्री मनोवैज्ञानिक जॉन डीवी आए। इन्होंने 1890 में शिक्षा मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला अमेरिका के शिकागो शहर में स्थापित की और शिक्षा को त्रिध्रुवी प्रक्रिया बताया, जिसमें पहला ध्रुव पाठ्यक्रम को, दूसरा शिक्षक और तीसरा छात्र को बताया और कहा कि पाठ्यक्रम की भी उतनी भूमिका अहम रहती है जितनी शिक्षक व छात्र की रहती है। जबकि एडम स्मिथ और रॉस ने शिक्षा को द्विध्रुवीय प्रक्रिया बताया था और पाठ्यक्रम को इन्होंने कोई भी महत्व नहीं दिया। जबकि आप जानते हैं कि शिक्षक और छात्र के साथ साथ पाठ्यक्रम का भी इंपॉर्टेंट रोल रहता है शिक्षा में, क्योंकि पाठ्यक्रम नहीं होगा तो ना शिक्षक जानता है कि उसे क्या पढ़ाना है, ना छात्र को ये समझ में आएगा कि उसे क्या पढ़ना है। तो ये तीनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती हैं।
अब हम बात करते हैं शिक्षा मनोविज्ञान के जनक की। शिक्षा मनोविज्ञान का जनक एडवर्ड ली थॉर्नडाइक को माना जाता है। एडवर्ड ली थॉर्नडाइक को शिक्षा मनोविज्ञान का जनक मानते हैं क्योंकि इन्होंने सीखने के तीन मुख्य व पांच गौण नियम दिए थे। अब हम इन नियमों के बारे में चर्चा करते हैं। जो तीन मुख्य नियम थे, जिनमें पहला नियम था तत्परता का नियम, दूसरा नियम था अभ्यास का नियम और तीसरा नियम था प्रभाव या परिणाम का नियम। इसकी सिंपल सी ट्रिक है T A P, tap. Tap से आप याद रखिएगा। पहला हो जाएगा तत्परता का नियम, दूसरा अभ्यास का नियम और तीसरा हो जाएगा प्रभाव या परिणाम का नियम। तत्परता के नियम में क्या कहना चाहता है मैं ये बताता हूँ। अगर कोई इंसान किसी काम को लेकर तत्पर रहता है, हमेशा से ही तैयार रहता है, तो वह इस चीज़ को जल्दी सीख जाएगा, ये थॉर्नडाइक कहते हैं। दूसरा नियम था आपका अभ्यास का नियम। तो इनके अनुसार अगर कोई व्यक्ति किसी चीज़ का बार बार अभ्यास करता है, बार बार सीखने पर बल देता है, तो वो चीज़ उसे जल्दी आ जाती है, वह जल्दी उस चीज़ को सीख जाता है। और तीसरा था आपका परिणाम या प्रभाव, प्रभाव का नियम। इसमें क्या था कि अगर किसी चीज़ का परिणाम सुखद रहता है, है ना, तो वो उस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहता है, और अगर परिणाम दुखद रहता है तो वो उस चीज़ को दोबारा करना नहीं चाहता। तो सुखद परिणाम वाली चीज़ों को वो जल्दी सीख जाता है, ये इससे तात्पर्य है। अब हम थॉर्नडाइक के गौण नियमों की चर्चा करते हैं। वैसे मैं ये टॉपिक आपको अधिगम के अंतर्गत पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। तो पहला है बहु प्रतिक्रिया का नियम। इसके अंतर्गत क्या होता है कि बालक किसी भी चीज़ को अगर बार बार करता है तो वो चीज़ वो अच्छे से सीख जाता है। दूसरा है मनोवृत्ति का नियम, मतलब उसके मन की प्रवृत्ति कैसी है। अगर वो चीज़ को सरल समझता है तो वो जल्दी सीख जाता है, अगर वो चीज़ को कठिन समझता है तो वो देर में सीख पाता है। तीसरा आंशिक क्रिया का नियम। इसके अंतर्गत क्या है कि बालक किसी बड़ी समस्या को बहुत देर में सॉल्व कर पाता है, लेकिन अगर उसी समस्या को छोटे-छोटे भागों में तोड़कर उसे दिया जाए तो वो उस चीज़ को जल्दी से सीख सकता है और जल्दी से उसे सॉल्व कर सकता है।
फिर आता है सादृश्यता अनुक्रिया का नियम। इसे आत्मीकरण का नियम भी कहते हैं। यह पूर्व अनुभव पर आधारित है। इसमें बालक को नई समस्या मिलती है तो बालक इस तरह की समस्या को याद करता है जिसे वह पहले सॉल्व कर चुका है, उससे रिलेट कर लेता है। फिर आता है साहचर्य परिवर्तन का नियम। इस नियम के अनुसार क्या होता है, बच्चे द्वारा पहले कभी की गई क्रिया को उसी के समान दूसरी परिस्थिति में उसी प्रकार से करना, जिसमें क्रिया का स्वरूप तो वही है, बस परिस्थिति में अंतर रहता है, इसे साहचर्य का नियम कहते हैं। सादृश्यता के नियम में क्या है कि परिस्थिति भी सेम है और समस्या भी सेम है, जबकि साहचर्य के नियम में क्या होता है, परिस्थिति में अंतर रहता है जबकि समस्या समान रहती है। इसे याद रखने की सिंपली ट्रिक है बी मास, इससे आपको क्रम वाइज आपको ये याद रहेगा। अब हम शिक्षा मनोविज्ञान की मुख्य डेफिनेशंस देख लेते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं और एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती हैं। तो पहली डेफिनेशन है मनोवैज्ञानिक पील के अनुसार। पील एक मनोवैज्ञानिक रहे हैं, इन्होंने कहा है शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा का विज्ञान है। इसकी ट्रिक क्या है, पिलो लगाकर शिक्षा का विज्ञान पढ़ते हैं हम, पिलो लगाकर शिक्षा का विज्ञान पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं हम? शिक्षा का विज्ञान पढ़ते हैं। तो इनकी डेफिनेशन हो जाएगी शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा का विज्ञान है। दूसरी डेफिनेशन जो है वो है स्किनर की। स्किनर ने कहा है
शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षण तथा अधिगम से संबंधित होती है। सिंपल सी डेफिनेशन है। आप स्किनर को सक्की बना दीजिए। आप अब कैसे याद रखेंगे? सक्की लोग शिक्षण व अधिगम नहीं कर पाते। सक्की लोग क्या नहीं कर पाते? शिक्षण व अधिगम नहीं कर पाते। तो ये हो जाएगी आपकी स्किनर की डेफिनेशन। जो अगली डेफिनेशन है वो मनोवैज्ञानिक जड़ ने दी है। इन्होंने कहा है जन्म से लेकर परिपक्वावस्था तक के विकास क्रम में प्राणी के व्यवहार में जो परिवर्तन आता है उसे शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं। इसे सिंपली आपको इतना ही याद रखना है, जन्म से लेकर परिपक्वावस्था तक, क्योंकि जड़ जो होती है वो जन्म से लेकर परिपक्वावस्था तक वैसी की वैसी ही रहती है। तो ये सिंपल सी ट्रिक है, इसे आप ये याद अच्छे से रख सकते हैं कि ये जड़ ने कहा है। जो अगली डेफिनेशन है वो है क्रो एंड क्रो के अनुसार। इन्होंने कहा है जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक की सीखने का वर्णन और व्याख्या ही शिक्षा मनोविज्ञान है। इसे भी सिंपल याद रखिए कि जो क्रो मतलब कौआ, और जो कौआ होता है वो जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक काँव काँव करता रहता है। तो सिंपली से आप ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन है स्टीफन। मनोवैज्ञानिक स्टीफन के अनुसार शैक्षिक विकास का क्रमबद्ध अध्ययन ही शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। तो आप याद रखिए टिफिन खाने के बाद हम क्रमबद्ध अध्ययन कर पाते हैं, पता तभी हमारे पास थोड़ा सा एनर्जी आती है और हम क्रमबद्ध अध्ययन कर पाते हैं।
जो नेक्स्ट डेफिनेशन है वो मनोवैज्ञानिक कॉल सैनिक के अनुसार है। इन्होंने कहा है मनोविज्ञान के सिद्धांतों और परिणामों का अनुप्रयोग शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। तो ये कैसे याद रखेंगे? तो मनोविज्ञान के सिद्धांत और परिणाम भूल जाओ तो कॉल करो। कॉल सैनिक को आप कॉल से याद रखेंगे। तो अब कैसा याद रखना है? मनोविज्ञान के सिद्धांत और परिणाम भूल जाओ तो कॉल करो, ऐसे। तो ये सिंपली हो जाएगा। ये कुछ शिक्षा मनोविज्ञान की डेफिनेशन थी, काफ़ी इजी है और मुझे लगता है आप अच्छे से याद कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी लाइव नहीं पढ़ा सकते क्योंकि सब्सक्राइबर काफ़ी कम है, चैनल नया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। And thanks to all of you.